Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं 2015 में आई हुई हॉरर मूवी द विजिट को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इसकी IMDb rating 6.2 out of 10 है और ये रॉटन टोमेटो पे 68% फ्रेश है। ये मूवी आपको Amazon प्राइम वीडियो पे देखने को मिल जाएगी। मूवी की शुरुआत होती है भाई बहन टाइलर और बेका को दिखाते हुए जो फिलाडेल्फिया में रहते हैं, जो अपने ग्रैंड पेरेंट्स के यहाँ विजिट करने जा रहे होते हैं जब उनकी मम्मा लोरेटा जाती है क्रूज पे अपने बॉयफ्रेंड के साथ। यहाँ हमको मालूम चलता है कि लोरेटा ने अपने पेरेंट्स से पंद्रह साल से बात नहीं करी है जब उसने अपने टीचर से शादी करी थी, क्योंकि उसके पेरेंट्स डिसअप्रूव करते थे उस शादी के लिए। उन लोगों ने अपने ग्रैंड पेरेंट्स को कभी नहीं देखा होता है तो वो लोग प्लान करते हैं कि वो पूरा डॉक्यूमेंट्री स्टाइल में फ़िल्म करेंगे सारी चीज़। जब वो लोग वहाँ पहुँचते हैं तो बेका और टाइलर अपने ग्रैंड पेरेंट्स से मिलते हैं पहली बार, जिसको बेका नैना और पॉपअप करके बुलाती हैं। वो दोनों अपने ग्रैंड पेरेंट्स को देख के बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। जब वो लोग वापस घर आते हैं तो बेका बिज़ी होती है सारी चीज़ को रिकॉर्ड करने में टाइलर के साथ अपने कैमरा से। नैना भी बहुत खुश होती है कि उसके ग्रैंड चिल्ड्रन वहाँ पर आए हुए हैं। इसके बाद दोनों बच्चे सेटल होते हैं उस कमरे में जहाँ पे उसकी माँ रहा करती थी। अब तक सारी चीज़ें काफ़ी नॉर्मल लग रही होती हैं और चीज़ें शुरू से ही बहुत सही चल रही होती हैं। दोनों बच्चों को पूरा फ्रीडम दिया जाता है कि वो पूरे स्पेस को आराम से एक्सप्लोर करें और उनका पूरा दिन बीतता है मज़े करते हुए पूरी जगह और सराउंडिंग्स को एक्सप्लोर करते हुए। जब रात होती है तो उनके ग्रैंडफादर आते हैं उनको कुछ इन्फॉर्मेशन देने के लिए। इस घर में उनको कुछ रूल्स को ओबे करना होता है। बेका और टाइलर को बोला जाता है कि वो कभी भी कुछ भी हो जाए बेसमेंट में नहीं जाएँगे क्योंकि बेसमेंट में कुछ टॉक्सिक मोल्ड्स पड़े हुए हैं और बेड टाइम का टाइम एक्चुअली 9:30 का डिसाइड किया जाता है, जिसके बाद उनको रूम से बाहर निकलना अलाउड नहीं है। मगर उस रात दोनों बच्चों को नींद नहीं आ रही होती। अब कर्फ्यू टाइम को एक घंटा बीत गया होता है और बेका को भूख लगती है तो वो नीचे जाके डिसाइड करती है कि वो कुछ खाने को लाएगी। वो केक किचन से लेने का डिसाइड करती है, मगर वो सरप्राइज़ हो जाती है देख के कि नैना जो है वो एमलेसली वॉक कर रहे हैं और वॉमिट कर रहे हैं पूरे घर में। और ये देख के वो काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। ये देख के वो एकदम से अपने कमरे में भागती है एंशियस होके। अगले दिन सुबह वो अपने ग्रैंडफादर से जो इवेंट्स हुए हैं रात में उसके बारे में सवाल करती है। उसके पॉप पॉप बोलते हैं कि नाना को स्टमक बग हो गया था और वो सही फील नहीं कर रही थी, इसलिए वो सब हो रहा था। जिसके बाद वो आगे उसको याद दिलाते हैं कि 9:30 के बाद वो अपने कमरे से नहीं निकलेगी। पूरे दिन वो लोग अपना एक्सप्लोरेशन कंटिन्यू रखते हैं और हाइड एंड सीक खेलते हैं क्रॉल स्पेस में जो घर के नीचे होता है। टाइलर जाके छुपता है और बेका उसको ढूंढती है अपने कैमरा की मदद से क्योंकि वहाँ पे लाइट बहुत कम होती है। मगर बेका एकदम से सरप्राइज़ होती है जब वो मुड़ती है और उसके सामने एनिमल की तरह चलते हुए उसकी नाना घूम रही होती है, जो उसके तरफ़ भाग के आ रही होती है। वो इमीडिएटली वहाँ से निकल के भागती है उस चीज़ को एस्केप करने के लिए। इसके पहले कि नाना उस तक पहुँच सके, बेका वहाँ से बाहर आती है क्रॉल स्पेस से और बाहर धूप में आ जाती है। नैना उसके पीछे बाहर निकलती है और हंसने लगती है जैसे उसके लिए वो चीज़ मज़ाक हो। कुछ समय के बाद एक डॉक्टर, जिनका नाम डॉक्टर सैम है, वो उनके घर पे आते हैं उनके ग्रैंड पेरेंट्स के बारे में पूछते हुए। मगर उनके ग्रैंड पेरेंट्स इस समय घर पे नहीं होते हैं क्योंकि वो दोनों वॉक करने के लिए बाहर गए होते हैं। वो बताता है कि वो एक्चुअली मेपल शेड से है, एक एक हॉस्पिटल जहाँ पे उसके ग्रैंड पेरेंट्स वॉलंटियर करते हैं। वो वहाँ आया है उनको चेक करने के लिए क्योंकि वो सोच रहा था कि वो वहाँ पे आना अपने शेड्यूल्ड शिफ्ट्स के हिसाब से बंद क्यों कर दिए हैं। अभी भी उनके ग्रैंड पेरेंट्स घर पे नहीं होते हैं तो दोनों बच्चे डिसाइड करते हैं कि वो लोग शेड में जाके इन्वेस्टिगेट करेंगे कि वहाँ पे क्या है। व्लॉग करते हुए वो अंदर जाता है और उसको कॉर्नर पे एक पाइल मिलता है। वो पास जाता है देखने के लिए कि वो क्या चीज़ है, उसको मालूम चलता है कि वहाँ पे एडल्ट डायपर्स हैं। जब उसके ग्रैंड पेरेंट्स वापस आते हैं तो पॉप पॉप बेका और टेलर को लेके टाउन में घुमाने लेके जाते हैं, जिसके बाद वो स्कूल दिखाते हैं जहाँ उसकी माँ पढ़ा करती थी। एक मोमेंट के बाद पॉप अप उनको बोलते हैं कि वो लोग वहाँ से जाएँगे क्योंकि वहाँ पे उनको कोई फॉलो कर रहा है। बच्चों को एक आदमी स्ट्रीट के अक्रॉस दिखाई देता है और ग्रैंडफादर जाके उससे लड़ने लगते हैं। बेका और टाइलर यहाँ कन्विंस करते हैं उनको कि उस आदमी को वो अकेले छोड़ दें और पॉप अप रियलाइज़ करते हैं कि वो सिर्फ़ पैरानॉइड हो रहे हैं, जिसके बाद वो बच्चों को अपोलोजाइज भी करते हैं। उस रात 10:47 पीएम पे उनको अजीब अजीब सी आवाज़ें सुनाई दे रही होती हैं उनके बंद दरवाजे के बाहर से। उन दोनों को फ़िल्म करना होता है कि दरवाजे के बाहर क्या है तो टाइलर बेका को बोलता है कि दरवाज़ा खोले। जब दरवाज़ा खुलता है तो उनको उनकी नेकेड ग्रैंडमा क्रॉल करते हुए दिखाई देती है डोर के ऑपोजिट साइड में और डॉगी की तरह वो स्क्रैच कर रही होती है, जिसके बाद वो लोग तुरंत दरवाज़ा बंद कर देते हैं। अगले दिन सुबह पॉप पॉप और नाना बाहर होते हैं और ब्रेकफास्ट होता है टेबल पे। यहाँ पे नैना अपोलोजाइज करती है कि उसने गरम तेल बेका के कंप्यूटर के वेब कैम पे गिरा दिया है। इसकी वजह से जब दोनों बच्चे अपनी माँ के साथ स्काइप कर रहे होते हैं तो वो उनको अपनी शक्ल नहीं दिखा पा रहे होते। यहाँ पे आके टाइलर और बेका तुरंत अपनी माँ को बताते हैं कि उनके ग्रैंड पेरेंट्स काफ़ी अजीब तरह से एक्ट कर रहे हैं। वो उनको बोलती है कि हाँ उनके ग्रैंड पेरेंट्स वियर्ड हैं बट ऑल्सो वो ओल्ड हैं और ओल्ड पीपल ऐसे ही काम करते हैं। उसी दोपहर बेका अपनी ग्रैंड मदर को अप्रोच करती है, बोलते हुए कि वो उनका इंटरव्यू लेगी, जिसके बाद वो इंटरव्यू स्टार्ट करती है नैना से कुछ वार्म अप क्वेश्चंस पूछते हुए। वो पूछती है कि पंद्रह साल पहले ऐसा क्या हो गया था कि उसने अपनी बेटी से बात करना बंद कर दिया, मगर उल्टा नैना शेक करने लगती है काफ़ी ज़्यादा वायलेंटली। उसी रात टेन सिक्सटीन पे उनको बहुत हॉरिबल सा कमोशन सुनाई पड़ता है उनके दरवाजे के बाहर और उनको जानना होता है कि नैना इस बार क्या कर रही हैं। जब वो लोग दरवाज़ा खोलते हैं तो उनको नैना दिखाई देती है कि उनके अराउंड वो भाग रही है इधर से उधर और दोनों हाथ उनके पीछे हैं। जैसे ही नैना अब कैमरा की तरफ़ क्रॉल करके आने वाली होती है कि दोनों दरवाज़ा लॉक कर देते हैं। चौथे दिन पे एक और स्ट्रेंज सी चीज़ होती है जब बेका और टाइलर को उनकी ग्रैंड मदर दिखाई देती है एक वेल की तरफ़ देखते हुए। वो दोनों उसके बाद वेल की तरफ़ जाते हैं फिगर आउट करने के लिए कि अंदर शायद कोई चीज़ छुपी होगी, मगर वहाँ पे उनको सिर्फ़ पानी ही दिखता है जब वो लोग बाहर निकालते हैं बकेट को। उसी दिन आगे उनकी नेबर स्टेसी उनके घर आती है जो बताती है कि उनके ग्रैंड पेरेंट्स वॉलंटियर किया करते थे हॉस्पिटल में जहाँ वो रिहैब में थी, इसीलिए उसने उनको थैंक यू बोलने के लिए कुछ ट्रीट्स बनाए हैं।
आगे उसी शाम बेका लिविंग रूम में होती है, जब उसको उसकी नाना हिस्टेरिकली हंसते हुए सुनाई देती है। उसको क्यूरियोसिटी होती है कि वो टीवी पे ऐसा क्या देख रही हैं जितना इतना ज्यादा उनको हंसी आ रही है, और वो वंडर करती हैं कि शायद वो भी वही सेम शो देख रही हो जो उसकी मम्मा को बहुत ज्यादा पसंद है। मगर उसको उसकी नाना चेयर पे बैठ के दीवार की तरफ रॉक करते हुए दिखाई देती है कि अचानक उसकी ग्रैंड मदर अपना फेस कवर कर देती है शॉल से। बेका आगे शेड में जाती है जहां उसको पॉप अप दिखते हैं जिनके मुंह में उनका राइफल होता है। अब इतनी अजीब अजीब चीजें हो रही होती हैं कि वो दोनों डिसाइड करते हैं कि वो लोग एक हिडन कैमरा लगाएंगे लिविंग रूम में हर चीज को रिकॉर्ड करने के लिए। समय बीतता है और वो दोनों सो जाते हैं। लिविंग रूम में कैमरा रिकॉर्ड करता है नैना को दरवाजा खोलते और बंद करते हुए बेसमेंट का बहुत बार, जिसके बाद वो कैमरा उठाती हैं और फिल्म करती हैं खुद को किचन में जाते हुए, जहाँ पे वो एक बुचर का नाइफ उठाती हैं, जिसके बाद वो बच्चों के कमरे की तरफ जाके नॉक करने लगती हैं। नॉकिंग की आवाज सुन के बच्चे हल्का सा उठ तो जाते हैं मगर दरवाजा नहीं खोलते और शांति से बैठे रहते हैं। अगले सुबह वो लोग फुटेज देखते हैं जहाँ पे उनको मालूम चलता है कि नैना उनको मारने की कोशिश कर रही थी। यहाँ पे बेका टाइलर को बताती है कि उनकी मम्मा वेकेशन से वापस आ गई हैं तो उनको बस आज का दिन ही गुजारना है और उनको प्रिटेंड करते रहना है कि वो लोग खेल रहे हैं, जिससे वो अपने ग्रैंड पेरेंट्स को अवॉइड कर सकें। बेका इसी मौके का फायदा भी उठाती है अपने लैपटॉप के वेब कैम से ऑयल को हटाने के लिए। वो लोग इंतजार करते हैं जब तक उनके ग्रैंड पेरेंट्स बाहर नहीं आ जाते, जिसके बाद वो लोग तुरंत स्काइप कॉल करते हैं अपनी माँ को। अब जब ऑयल को ऑलमोस्ट हटा दिया होता है बेका ने वेब कैम में से, तो उनकी माँ उनको देख पा रही होती है। वो जल्दी से उनको बताते हैं कि उनको वहाँ आके उनको पिक करने की जरूरत है क्योंकि उनके ग्रैंड पेरेंट्स बहुत ही ज्यादा वियर्ड एक्ट कर रहे हैं। टाइलर यहाँ पे अपने ग्रैंड पेरेंट्स को विंडो पे फिल्म करता है और उसकी माँ उनको देख सकती है। उनको देख के उनकी माँ एकदम हॉरिफाइड हो जाती है और बताती है कि वो दोनों उसके पेरेंट्स नहीं हैं, जिसका मतलब ये हुआ कि वो लोग दो कंप्लीट स्ट्रेंजर्स के साथ पूरे हफ्ते से रह रहे हैं। जिसके बाद उनकी माँ तुरंत लोकल पुलिस को कॉल करने की कोशिश करती है। इसके बाद उनकी माँ उन दोनों को कहीं सेफ जगह पे जाके रहने को बोलती है, मगर तभी उनके ग्रैंड पेरेंट्स वापस आ जाते हैं। कुछ घंटे बीतते हैं और विंडो के बाहर नाना और पॉप पॉप के बीच में हीटेड आर्ग्यूमेंट हो रही होती है उनके नेबर स्टेसी के साथ, और वो लोग सोचते हैं कि वो लोग किस बारे में लड़ाई कर रहे होंगे। उस दिन रात को ग्रैंड पेरेंट्स सजेस्ट करते हैं कि वो लोग बोर्ड गेम खेलेंगे, मगर बच्चे कहते हैं कि उन्हें कुछ चीजें हैं बाकी अभी फिल्म करनी, और वो लोग बाहर फिल्म करने जाते हैं जब तक ग्रैंड पेरेंट्स फिगर आउट करते हैं कि क्या टीम्स होनी चाहिए। वो लोग यार्ड की तरफ जाते हैं जहां उनको स्टेसी एक पेड़ से टंगी हुई मरी हुई दिखाई देती है। पॉप अप तभी आते हैं और बोलते हैं कि उन्होंने टीम्स ऑलरेडी डिसाइड कर ली हैं, it will be old versus young. अब यहाँ पे बच्चों को फोर्स किया जाता है कि वो यादसी खेले अपने फेक ग्रैंड पेरेंट्स के साथ। बेका अपने आप को गेम के बीच में एक्सक्यूज करती है, कहते हुए कि उसको कोई चीज जल्दी से फिल्म करनी है। अब टाइलर अकेले रह गया होता है और उसको अजीब अजीब चीजें वो फील करने लगता है। पॉप अप अचानक से टेबल से दूर जाते हैं और नैना काफी अननेचुरल तरीके से केक खा रही होती है। उसके बाद पॉप अप वापस टेबल पर आते हैं और उनकी जो वाइफ है वो सडनली फ्रीज हो जाती है।
बेका नीचे बेसमेंट में जाती है अपने व्यूअर्स को एक्सप्लेन करते हुए कि उसको लगता है कि उसके रियल ग्रैंड पेरेंट्स को उन्होंने वहाँ पे छुपाया हुआ है और तभी शायद पॉप अप ने उनको वहाँ से दूर रहने को भी बोला था, जिसके बाद वो अपने रियल नाना और पॉप अप को आवाज़ देने लगती है, मगर उसको कोई रिस्पॉन्स सुनाई नहीं देता। कॉर्नर में उसको एक डम्पस्टर दिखाई देता है तो वो भाग के उसके तरफ़ जाती है। अंदर उसको मेपल शेड का कुछ सामान मिलता है, जिससे उसको मालूम चलता है कि वो एक्चुअली में एक साइकेट्रिक हॉस्पिटल है, जिसके बाद उसको फैमिली फ़ोटोज़ भी मिलती हैं अपने रियल ग्रैंड पेरेंट्स की। वो थोड़ा और देखती है और सरप्राइज़ हो जाती है देख के कि उसके रियल ग्रैंड पेरेंट्स की डेड बॉडी वहाँ पड़ी हुई है कि अचानक से पॉप अप उसके पीछे आ जाते हैं और अब जाके वो सारी चीज़ों को रिवील करते हैं। वो और जो वुमेन जिसको ये लोग नाना करके बुलाते हैं, वो दोनों पेशेंट्स हैं पास के मेंटल हॉस्पिटल में, जहाँ पे रियल नैना और पॉप अप वॉलंटियर करा करते थे रेगुलर बेसिस पे। जब उन्होंने बताया था कि उनके ग्रैंड चिल्ड्रन उनको विज़िट करने आ रहे हैं, तब उन दोनों ने डिसाइड किया कि वो उनको मार के उनकी जगह ले लेंगे। यहाँ पे ये भी मालूम चलता है कि जो फेक नाना है, एक बार को उनके खुद के बच्चे हुआ करते थे। तभी कुछ दिन पहले ग्रैंड मदर वेल में स्टेयर कर रही थी, क्योंकि वो याद कर रही थी कि उसने अपने बच्चे को वहाँ पे डुबा के मार दिया था। आगे ये भी मालूम चलता है कि जो नाना है वो एक्सपीरियंस करती है समथिंग कॉल्ड सनडाउनिंग, जो एक तरह का डिमेंशिया होता है जो सनसेट होने के बाद ही होता है। और ये चीज़ एक्सप्लेन करती है कि क्यों सनसेट होने के बाद रात में वो फेक नाना इतनी ज़्यादा कंफ्यूज रहती है और उसका इतना इरेटिक बिहेवियर क्यों रहता है। पूरी मूवी के दौरान अलग अलग लोग हॉस्पिटल से उनके घर आके रुक रहे थे उनके ग्रैंड पेरेंट्स को चेक करने के लिए, मगर जो फेक ग्रैंड पेरेंट्स हैं उन्होंने ऐसा कॉन्स्पायर किया था कि वो बाहर है वॉक पे। ये सब बताने के बाद पॉप अप बेका को पकड़ते हैं और इम्प्रिजन कर देते हैं अपने बेडरूम में नाना के साथ। तब तक वो साइकोलॉजिकली टॉर्मेंट करना भी शुरू करते हैं टाइलर को, जब वो यूज डायपर्स जो होते हैं वो उसके फेस पे लगाने लगते हैं। तब तक बेका को भी नैना बार बार इधर से उधर दौड़ा रही होती है। नैना यहाँ पे बेका का फेस मिरर में स्मैश कर देती है और जो पीसेस होते हैं शार्ट ग्लासेस के वो उसके अराउंड सारे होते हैं, जिसके बाद बेका टूटे हुए कांच का एक टुकड़ा उठाती है। जैसे ही नैना जंप करती है उसके ऊपर, जिसके बाद वो अपने नाना को उसी से स्टैब करने लग जाती है जिससे वो मारी जाए। जिसके बाद वो किचन में भागते हुए जाती है और पॉप पॉप को भी टैकल करती है। जैसे pop pop upper hand gain करने लगते हैं, इस बार टाइलर अटैक करके उनको बेहोश कर देता है ज़मीन पे, जिसके बाद वो बार बार रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा उनके सर पे मारते रहता है और उनको मार डालता है। जल्दी उनको पुलिस के सायरन की आवाज़ सुनाई देती है और वो इमीडिएटली घर के बाहर भागते हुए जाते हैं, जहां उनको उनकी माँ दिखाई देती है। वो लोग एक दूसरे को हग करते हैं कि वो लोग अब फाइनली सेफ हैं और मूवी खत्म हो जाती है। अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो then do like the video, subscribe to my channel, share it with your friends and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.